किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। मुझे बहुत दिनों से, जब से मैंने बायो फर्टिलाइजर की सीरीज शुरू की है, बड़े अच्छे अच्छे प्रश्न आते हैं। तो आज का जो विषय मैंने चुना है वो इन्हीं प्रश्नों पर आधारित है और इनमें से सबसे मुख्य चीज है कि हमें बायो फर्टिलाइजर का उपयोग कब करना चाहिए। जो मेरी सीरीज थी 385.1, उसमें मैंने बताया था कि बायो फर्टिलाइजर पांच प्रकार के होते हैं, जिनमें क्या इनके फायदे हैं, इनको किस प्रकार प्रयोग करना चाहिए, ये सब मैंने इस वीडियो में बताया था। आज मैं इस पर एक ऐसी चीज आपको बताने जा रहा हूं जो आज तक आपको किसी ने भी नहीं बताई होगी, और मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को बड़े ध्यान से सुनना। ये ज्ञान की बातें हैं, ये कोई लाखों की आमदनी की बातें नहीं है। अगर इसका ज्ञान आपने ले लिया तो आपको फायदा होना निश्चित है और नुकसान तो बिल्कुल नहीं होगा। आपकी उपज भी बढ़ेगी, धरती की जो आपकी मृदा है उसका स्वास्थ्य भी बढ़ेगा और आपको फायदा ही फायदा होगा। बायो फर्टिलाइजर को मैंने देखा है कि जैसे आजकल देखो आप कहते हैं भाई कोई भी खाद खरीदने जाओ, इफ्को वाले आपको कंसोर्टिया दे देते हैं। कंसोर्टिया भी बायो फर्टिलाइजर है, उसमें तीन बायो फर्टिलाइजर है। आपको zinc solubilizing bacteria है, माइकोराइजा है। माइकोराइजा की मेरी वीडियो बहुत पसंद की गई और मुझे बड़ी खुशी हुई, लेकिन कुछ भाई इससे भी अधिक जानना चाहते हैं। आज मैं ये बताऊंगा कि आपको बायो फर्टिलाइजर क्यों प्रयोग करने चाहिए और कब करने चाहिए। अभी मुझे एक भाई ने रिपोर्ट भेजी, अपनी मिट्टी की रिपोर्ट भेजी। वो कैथल के हैं और मेरे पास आए थे मिलने, और मुझे उन्होंने अपनी मिट्टी की रिपोर्ट भेजी। मैं वो नहीं दिखाना चाहता आपको। उसे देखकर एक सरकारी लैब की मिट्टी की रिपोर्ट में दंग रह गया। वो एक तरह से उन्होंने अपने पूरे खेत के पांच सैंपल दिए उनको, और पांचों सैंपल में अधिकतर कोई फर्क नहीं है। और उन्होंने जिस तरह से सामान्य लिखा है प्रत्येक चीज को, पीएच को भी सामान्य लिखा है आपने, नाइट्रोजन को भी सामान्य लिखा है, फॉस्फेट को भी सामान्य लिख रहा है, माइक्रो न्यूट्रिएंट को भी सामान्य, जबकि नहीं लिखना। उस रिपोर्ट का जो आपका कॉलम है, जो उसका स्ट्रक्चर है, वो ही गलत था। हर कॉलम के नीचे देना चाहिए था आपको कि कौन सी चीज ज्यादा है और कौन सी कम है, या उसके कॉलम के साथ में देना चाहिए था, जबकि उन्होंने सबका इकट्ठा दे दिया और ये नहीं पता चलता कि उसमें कौन सी चीज की कमी है या नहीं है। ये तो हुई एक बात।
अब आप अक्सर क्या करते हैं कि अपने खेत में जैसे मानकर चलते हैं कि आपने 50 केजी पर एकड़, ये हम मान के चलते हैं, आपने सिंगल सुपर फास्फेट एसएसपी या डीएपी दोनों में से कोई भी डाला, सब भाई डालते हैं और बहुत अच्छी खाद है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसका बायोफर्टिलाइजर से क्या संबंध है ये जरा ध्यान से सुनिए। जब मिट्टी की रिपोर्ट आती है तो मानकर चलते हैं कि उसमें लिखा 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर आपका फॉस्फेट होना चाहिए। ये मान लेते हैं कि इससे कम नहीं होना चाहिए, इससे ज्यादा ही होना चाहिए। एक हेक्टेयर में 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर ये मानकर चलते हैं, या एकड़ ले लेते हैं, जो भी ले लेते हैं एकड़ ले लेते हैं इसको, ये हम मानकर चलते हैं, ये कोई फुल प्रूफ नहीं है, ये मानकर चलते हैं। अब मान लीजिए आपकी जो मिट्टी की रिपोर्ट आई है, जो रिपोर्ट आई है आपकी मिट्टी की, उसमें ये 50 किलोग्राम दिखा रहा है फॉस्फेट, कितना दिखा रहा है? 50, तो 10 होना चाहिए। अब ये भी होना चाहिए कि कब ये अधिक होगा, तो रिपोर्ट में ये भी दिखाया जाता है कि ये मान लीजिए उन्होंने कह दिया ये अधिक है आपके यहां, ये ध्यान रखना है, या मैक्सिमम है। अगर आपकी रिपोर्ट में फॉस्फेट, पोटेशियम और नाइट्रोजन के सामने अधिक लिखा हुआ है, इसका अर्थ है कि आपकी जमीन में जो फॉस्फेट या जो भी उर्वरक आपने डाले हैं उनकी मात्रा सामान्य मात्रा से ज्यादा है। इसका अर्थ क्या हुआ, जितनी आवश्यकता थी उससे अधिक आपने डाला है। अब यहां दो सवाल उठेंगे। पहला सवाल यह कहेगा, सर मेरे तो मैंने डाला और मेरी फसल अच्छी हुई, इतना तो मुझे डालना, अगर मैं इससे कम डालूंगा तो मेरी फसल अच्छी नहीं होगी। यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसके वैज्ञानिक तथ्य में जाते हैं। जो ये फॉस्फेट होता है, मैं केमिकल फॉर्मूला या कोई ऐसी चीज नहीं बताऊंगा कि जो आपकी समझ में ना आए। अगर उसकी आवश्यकता होगी तो मैं आपको एक रेफरेंस दूंगा, वहां जाकर आप इससे अधिक, क्यों ये मैं बता रहा हूं, इसकी जानकारी ले सकते हैं। जो ये फॉस्फेट है, ये क्या होता है कि जैसे हमने मान लीजिए 50 केजी पर एकड़ डालना और इतने डालने से मेरी फसल ठीक हो रही है। आपको एक बात बताऊं कि विद इन 15 डेज यानी 15 दिन के अंदर जितना भी फॉस्फेट होता है वो जमीन में लग जाता है। और कब लगता है? जब जो हमारे सूक्ष्म जीवाणु हैं, जो microorganism है, वो इसको घुलनशील बनाते हैं और वो घुलनशील केवल अधिक से अधिक 40 से 50 परसेंट फॉस्फेट को ही बनाते हैं। अब अगर 50 किलो आपने डाला है फॉस्फेट, डीएपी नहीं, अगर 50 केजी डीएपी डालते हैं आप तो उसमें से आपको कुल 23 केजी फॉस्फेट मिलता है। यह ध्यान देने वाली बात है। एक मैंने वीडियो बनाई हुई है कि किस प्रकार निकालेंगे। अब जो 23 केजी डाला है उसमें से अधिक से अधिक अधिक से अधिक 12 केजी आपका काम आया और जो 11 केजी है वो वहीं पर पड़ा रहा। कैसे पड़ा रहा? ये अघुलनशील अवस्था में पड़ा रहता है। ये इस बात पर निर्भर करता है, नंबर एक, कि आपकी जमीन का पीएच कितना है। अगर जमीन का पीएच साढ़े सात से ज्यादा है तो भी ये कुछ तत्वों के साथ मिलकर अघुलनशील अवस्था में इसको कन्वर्ट कर देता है। अगर आपकी जमीन का पीएच साढ़े पांच से कम है तो भी ये कुछ तत्वों के साथ मिलकर इसको अघुलनशील कर देता है और ये 11 किलो यानी आधा आपका बेकार पड़ा रहता है जमीन। और जब हर साल ये इतना बढ़ता रहेगा तो जमीन का स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। उसी प्रकार जिस प्रकार आपके पेट में आपका खाना पूरा नहीं पचता है और कुछ दिनों बाद आपको एसिडिटी की महसूस होने लगती है। तो हमें जरूरत थी 12 किलोग्राम की और हमने दिया उसको 23 किलोग्राम, 11 किलोग्राम हमारा पड़ा रहा। मैं ये नहीं बता रहा कि नीचे होने में कौन से ऑक्साइड बनते हैं या फॉस्फाइड बनते हैं और जब हाई ज्यादा होता है तो कौन से बनते हैं। मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि ये अघुलनशील अवस्था में पड़ा रहता है। इसका अर्थ ये हुआ कि ये जो 11 केजी है ये हमने फालतू में डाला। अब यहां जो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर हम इसमें 12 केजी डालें डीएपी तो आप कहेंगे जी 6 केजी लगेगा। नहीं, अगर 12 का 12 केजी लग गया तो क्या होगा, 23 केजी की बजाय आपको 12 केजी डालना पड़ेगा यहां पर। अगर हम 12 केजी डालते हैं तो 11 केजी के हमारे पैसे बचेंगे। बचेंगे नहीं बचेंगे? बिल्कुल बचेंगे। हाँ हाँ कहिए। तो अगर ये 12 केजी हमारा मिल गया उसको तो हमारा काम हो जाएगा, यानी बचेंगे। अब यहां खेल आता है हमारे बायो फर्टिलाइजर का। जब मैं 12 केजी डीएपी डालूँगा तो उसमें जो फॉस्फेट होगा वो कैसे मिलेगा? ये जो 50 परसेंट हमने लगाया है जो काम नहीं आया, यानी जो अघुलनशील रह गया, उसके लिए है फॉस्फेट सोलेबलाइजिंग बैक्टीरिया या बायोफर्टिलाइजर psb. एक सीसी आती है, ये 500 ml प्रति एकड़ डालते हैं इसको। अगर आप ये खाद डालने से पहले जब तैयारी करते हैं, खेत की जुताई करते हैं, पानी देते हैं, उस टाइम ये 500 ml को लगभग एक क्विंटल अच्छी सड़ी गोबर की खाद, मैं संस्तुति करता हूं वर्मी कंपोस्ट, चूंकि बहुत कम चाहिए, वर्मी कंपोस्ट में 500 ml मिलाकर इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए और पांच दिन रख दीजिए। जब आप पलेवा करते हैं उस टाइम इसको जो एक क्विंटल है इसे पूरे एक एकड़ में बिखेर दीजिए। बिखेर कर आप उसमें टीलर चलाइए और टीलर चलाकर पानी दीजिए। जब तक आपका गेहूं बोने के लायक खेत होगा, सात आठ दिन मिलेंगे, तब तक इनकी संख्या अगर ये 500 ml में एक करोड़ थे या दो करोड़ थे तो ये कम से कम लाख करोड़ हो जाएंगे। और जब आप गेहूं बोएंगे तो जितना खाद डीएपी आप डालते हैं उसका आधा डालिए और ये पूरे के पूरे डीएपी को घुलनशील बना देगा, आपकी आधी बचत होगी और जमीन में अपशिष्ट पदार्थ नहीं होंगे, यानी अपच वाले पदार्थ नहीं होंगे जिन्हें वो पचा नहीं पाती है। तो कितने फायदे हुए? नंबर एक, आपका पैसा कम लगा, यानी जो पूरा खाद था उतना ही खाद प्रयोग हुआ, उससे कम आधा प्रयोग हुआ, यहां आधे के पैसे बचे आप। दूसरी चीज क्या हुई कि पूरा खाद लगने से जो वो एसिडिक नेचर बनती थी या जमीन में जो अघुलनशील पड़ा रहता था वो नहीं रहा। और तीसरा फायदा यह हुआ, जब वो नहीं रहा तो आपकी जमीन का स्वास्थ्य सही है। सोचिए, अगर आपको एसिडिटी नहीं है, एसिडिटी कब होती है? जब आपका खाना पचता नहीं, सड़ता है, और जो सड़ता है वहां पर एसिड बनते हैं, वही काम यहां पे होता है। तो आप psb डालिए। अगर आपकी रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है कि जो पोटेशियम है, पोटेशियम क्या होता है? जिसे हम कहते हैं पोटास से मिलता है हमारा, अगर वो रिपोर्ट में, हाँ, ये पोटास के इस फॉर्म में मिलता है आपको एमओपी, मुर्रे ऑफ पोटास, जो 60% वाला मिलता है हमारे को। तो क्या होता है कि अगर आपकी रिपोर्ट में वो ज्यादा है, ध्यान से पढ़िए, रिपोर्ट की एनालिसिस बहुत जरूरी करनी है, ध्यान से पढ़िए। अगर वो ज्यादा है तो आप क्या डालेंगे, के एस बी। कभी-कभी इस एस को एम बी लिखते हैं, यानी के एम बी भी होता है, पोटेशियम मोबिलाइजिंग बैक्टीरिया या पोटेशियम सोलबलाइजिंग बैक्टीरिया, कुछ भी हो सकता है दोनों में से। इसको भी इसी प्रकार डालिए और जब फसल ले लेंगे उसके बाद एक बार फिर मिट्टी टेस्ट कराइए तो आप देखेंगे कि आपकी फसल उतनी ही अच्छी होगी आधे खाद में भी जितनी कि आपके दुगने खाद में हो रही थी। और जब फसल के बाद लेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी पोटेशियम और फॉस्फेट की जो मात्रा वहां पर सामान्य हो गई, यानी जितना था घुल गया। किसान साथियों, जो हम खाद डालते हैं उसका घुलने का भी मतलब उस पौधों को कैसे लगता है, ये भी एक विज्ञान है। पौधे घुलनशील अवस्था में लेते हैं, वो पानी की फॉर्म में बनता है, उसे कैसे बनाते हैं वो हमारे सूक्ष्म जीवाणु करते हैं, और सूक्ष्म जीवाणु वहां पर रहें इसके लिए कार्बन बहुत चाहिए, और कार्बन का एक ही स्रोत है कि आप अपने खेत में जो कचरा होता है, पराली होती है, पाती होती है, उन सबको गलाएं, सड़ाएं, उनको जलाएं नहीं। तो अगर ऐसा करेंगे तो वहां पर अच्छे आपके सूक्ष्म जीवाणु होंगे, वो आपके मित्र हैं, आपकी बहुत सहायता करेंगे और आपके खाद की कम होगी। और मैं बार-बार कहता हूं कि बचत भी एक आमदनी है। यहां अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आपकी आमदनी बढ़ेगी, क्योंकि आपकी बचत मैंने 50% कर दी है इसमें। इसी प्रकार नाइट्रोजन के होते हैं, नाइट्रोजन के जो बैक्टीरिया होते हैं, और कुछ आप देखेंगे जो बायो फर्टिलाइजर की श्रेणी में है कि आप फॉस्फेट है, पोटेशियम है, नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन में एसिटोबैक्टर, एजिटोबैक्टर, राइजोबियम ये सब आते हैं। कुछ दलहनों के लिए ये मैंने अलग वीडियो में बताया है, तो उनको भी डाल सकते हैं आप। और इसी प्रकार अगर जिंक की मात्रा ज्यादा है तो डालिए। अगर जिंक की मात्रा कम है, फॉस्फेट की मात्रा कम है, जो ये फॉस्फेट की मात्रा कम है, पोटेशियम की मात्रा कम है, तो आप कितना भी बायो फर्टिलाइजर डालिए आपको फायदा नहीं होने वाला, बहुत कम फायदा होगा। जितना गोबर की खाद में जमीन में होती है इनकी मात्रा, लेकिन उतनी नहीं होती जितनी आपको चाहिए। और ये केवल आपको केमिकल फर्टिलाइजर से मिल सकती है, जिसे देने में कोई नुकसान नहीं है। नुकसान है तो इस चीज में है।
नुकसान किसमें है कि वो पूरी तरह घुलता नहीं है। अगर आप उसको घोल देंगे तो आपको फायदा होगा। और एक बार एक छोटे से हिस्से में करके देखिए। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति कि बायो फर्टिलाइजर क्यों प्रयोग करना चाहिए और कैसे प्रयोग करना चाहिए। एक बार करके देखिए और अपने हर खेत की या जो आसपास के 2-3 खेत की एक फाइल बनाइए, अपने आप मिट्टी टेस्ट कराइए उसकी। अगर उसके 200-400 रुपए आपको देने पड़ते हैं, आप दीजिए किसी को भी, अच्छी टेस्ट कराइए मिट्टी। मैंने पहले भी कुछ नंबर दिए हुए हैं, कहीं से भी कराइए और उस फाइल में रखिए और हर साल देखिए कि कितना अंतर। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति बायो फर्टिलाइजर पर। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। हाँ, इस वीडियो को अधिक से अधिक आप शेयर अवश्य करें ताकि अधिक से अधिक किसान इसके बारे में जान सके और मुझे ये पता लग सके कि, कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। इसी के साथ और होली की बहुत बहुत आप सब लोगों को शुभकामनाएं और मैं लेता हूं विदा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।